दोस्तो हमारे देश में दिन की शुरुआ चाय की चुस्की के बिना सुरू होना पॉसिबल बिलकुल नहीं है और आज से 2000 साल पहले जब बहुत भिख्षुल हमारे देश में चाय लेकर आयते तो हमने सोचा भी नहीं था कि हमारे देश में चाय इतना important role कर देगा लोगों के लिए तो दोस्तो आज चाय के बारे में इतनी चर्चाय क्यों हो रही है तो चाय के बारे में चर्चाय इसलिए हो रही है क्योंकि आज हम जा रहे हैं चाय की चुस्की लगाने के लिए एक खास जगर पे जहां पे सुनाएं चाय बहुत ज़्यादा फेमस है जहां की और शात में वहां का breakfast भी बहुत famous है तो हम दोनों चीज़ें enjoy करेंगे लेकिन जो main focus रहेगा हमारा वो रहेगा चाय तो दोस्तों चलिए वीडियो की शुरुवात करते हैं और चलिए चाय हो जाए कर दोस्तों चाय हो जाए तो दोस्तों मैं हूँ SFS मानसुरवर एरिया में और मैं हूँ नशा चाय का जगा का नाम है एक tea spot है tea cafe बोल सकते हैं बहुत अच्छी चाय मिलती है मैंने यह इस बारे में सुना हैं यहापे हम भी यहापे चाय की चुस्की लेने आए हैं चाय की वेरियंट देखने आए हैं और ओनर से भी बात करेंगे और पूछेंगे कि इतनी चाय स्पेशल कैसे है उनकी दोस्तों नशा चाय का में हम आ चुके हैं और हम ने चाय भी ऑढर कर लिए है और चाय का मेन्यू भी हमारे पास है और हमने अभी 4 टैप के चाय जो है ओडर किये हैं कौं कौं सीचाय हम ने ओडर किये हैं वो तो मैं आपको बताऊंगा 2017 पस इंक बासwork रीज्ट हैं चाय के भी मैं आपको अभी बता देता हूं कमेंट बोक्स में बताइएगा मैंने यह पहली बार देखे हैं और कुछ नाम तो बड़ी यूनिक है जैसे इनका जो नशाद चाहे बड़ा यूनिक है मैंने कभी नहीं सुना था आज हमने वो और भी किया है और साथ में इनका है ड्राइफूट का टी अलग से है चॉकलेट टी है जैपुरिया काजू स्पेशल टी है और राजसानी मिक्स मसाला टी भी है हॉट स्पेशल है जिंजर है इलाइची है ब्लैक पे होगा यह सारी चीजें हैं और जो यहां के ओनर हैं उनसे भी मैं मिला दिता हूँ मैं आभी आपको नवनीच सिंग सोलंकी जी है नशा चाय का के ओनर है नवनीच जी टैंक्यू बहुत अच्छे अच्छे वेरियंट हमने तो वैसी इसे पहले भी आया थे और इनके चाय हमन तो पी है और हमने समझी भी है आप भी थोड़ा वाल अगर बता सके तो मेरा ऐसा था कि मैं देखता था जगे-जगे मैं भी चाय पीता था आपकी दरे स्टुडेंट लाइक में कुट चाय भी नहीं पाता था मार्केट में बहुत सारे वेरिंट मिल रहे हैं लेकिन वह होत आपके थोड़ा थोड़ा और देरे देरे काफी अच्छा नाम भी हो गया आपके यहां पर चाय का और एक अच्छा ब्रेंट बन के आ गया है आज हम क्या-क्या चाय पीने वाले हैं जैसे कि यह मैं देख पा रहा हूं जैसे बेसीकली जो हमारी चाय है यह नॉर्मल वाली और इसमें मैंने जैसे कें बंदवे देख रहे थे काजू पिस्ता केसर सब कुछ और यह काफी थिक है काफी थिक है ना क्रीम भी है तो चलिए शुरुवात इस पेशल से करते हैं राइट सर आप भी चलिए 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 चेस सारे वलेवर जो है इसमें बहुत बढ़िया तारीके सार है और ऐसी चाय मुझे नहीं लगता कि कहीं भार मिलने वाली है क्योंकि इसमें काफी अच्चा फ्लेवर है इसमें काजू की जो रिचने सारी है वो भी आरी है आपने जो इसमें क्रीम डाला है आमुल का, वो भी उसकी ठीकनेस भी आ रही है और उसका जो स्मूदनेस है वो भी बहुत अच्छे सा रही है इसमें बहुत प्यारा, केसर का फ्लेवर नवरीट जी आपका जो यह नशाय स्पेशल है इसमें सच में बहुत साथ अच्छा साथ नशाय है और वाकि में जो चाय लवर नहीं भी है वो भी अगर इस चाय को पीएंगे तो हो सकता है कुछ दिन वाद वो चाय पीनें लग जाएंगे आराम से बहुत उंदा है, बहुत उसके हमारे पास जामुन शॉट साथ के एक एक चीज ट्राइक और आप लोगों से यहा तक मैंने एंदवाद में लास्ट आप उसके बाद जैपूल में मिलेगा, जैपूल में वी तक को भी नहीं नहीं तक यह अगर आप जावन में और आपको लगता है कि आए कि आप ता तो आप इस एरिया में आईए, डिस्क्रिप्शन में मैं सारी एड्रेस वगरा दे दूँगा आपको, तो चलिए आप ब्रेक्पास्ट में चलते हैं और चाय भी चलती रहेगी साथ साथ तो दोस्तो ब्रेक्पास्ट मेरा सच चुका है प्लेट में विट चाय, क्योंकि चाय यहां की बहुत फेमस है और मैं यहां पर पी चुका हूँ, करीबन चार कप चाय पी चुका हूँ मैं, और यह पांच वा कप है मेरा चाय का, तो जो यहां पर विकफास हमने ओरर किया है, या फिर हमने मनगाया है, वह है यह फोली लौडट सैन्विच, ये दाइपूरी है यह आज ही शुरू और यहां पर पर तो इसके पहले कस्टुमर हम हैं, दाइपूरी के, तो दाइपूरी भी हम ठोज़ाए, ट्राय करेंगे, उसके साथ ही साथ दोनों तरीगे पास्ता है ये है रेड पास्ता और ये है वाइट पास्ता आपको कौन सा वाला पास्ता पसंदे प्लीज बताइएगा सो शुरुआत करते हैं हम अपने रेड पास्ता से चलिए जी ये देखिए बड़िया सा पास्ता उपर से चीज और ये देखिए चलिए इसको ट्राइ करते है बहुत प्यारा दोस्वास ब्रेकफास्ट करने में थोड़ा देर हो गया है क्योंकि हम शूट में काफी देर तक विजी थे तो काफी टाइम हो गया है अल्मोस्ट ब्रेकफास्ट का लेंज होने का आगया है लेकिन बड़ा मज़ा रहा है बहुत बड़े यह है यहां का फेमस वाइट पास्ता बहुत बड़े वह सारी खास बाते जो एक अच्छे पास्ता में होने चीए उससाब है इसमें सब चीजे बैलेंज है और बहुत अच्छे मसाले इसके उपर इंगिरिंस डाले हुए हैं मज़ा आ गया बहुत फूट आपको अब बताएंगे यहां की जो आज जो यहां का जो मैन्यू में न बढ़िया लोडेट है इसमें दई और सौट जैसे हम बीटी चटनी कहते हैं यह देखें एक और ट्राइग करते हैं फिर बताता है आपको बहुत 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 निश्वाद धनिया की खुश्बू धनिया का फ्लेवर मज़ा आ गया फुली लोडेट जो है यह ग्रिल सांविच है यह आखा यह देखें अ यह देखा फुली लोडेट है मजा रहाएगा आपको इसमें और इगानो है चिली फ्लेक्स है और टमाटर है कुछ वेजीज हैं और इसको ग्रिल किया गया है तीन ब्रेड में और उपर से चीज दबा के डाला गया है और साथी साथ इसमें दोनों टाइब के चीज जा देखें यह देखें यह उपर मौजिरला चीज और अंदर है इसके चीज स्लाइस यह देखें यह है चीज स्लाइस शरी इसको ट्राइब करते हैं बहुत ही मस्क बहुत ही उंदा मज़ा है या बहुत अच्छा इसकी ने पास्ता भी बैतरीन है हमारी दाई पपड़ी वह भी बैतरीन है और यह फुली लोड़ेड सैंविच क्या कहने दोस्तों अल्टीमेट है और इसके बाद भी यह वीडियो खतम नहीं होता है एक बहुत ही बहुत ही बैतरीन चीज जो की जैपूर में कभी भी नहीं मिलती है मैंने एंदाबाद में खाया था जिसको कहते हैं शॉट्स और इस्पेशली जामून शॉट्स उसको ट्राय करने की लिए मैं बहुत देर से वेट कर रहा हूँ शुट्स रहता है अगर आप जामून शॉट्स मंगाएंगे तो आपको दो मिलेगा तेस्ट करने के लिए तो चली इसको हम टेस्ट करते हैं और आपको बताते है कि इसका स्वाथ कैसा है यह बहुत बैतरीन सादार तो आप आप में चलते हैं गोवा शॉट आपको ट्राइ करके बताते हैं यह कैसा है कि इसके आब 12 महिने ट्राय कर सकते हैं ऐसमें जाप लिए सार्थी का है और 12 महिने की चीज़ है बड़ा मज़दार होता है फीने में और एक बार पिवो तो पीने का मन भाला करता है इसको तो बहुत उन्दा बहुत शान दा रही है तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो बढ़िया अच्छा ठीका जैसा भी लगा कमेंट बॉक्स में बताईएगा मेरा मन है दोस्तों इस बार कि हम 10,000 सब्सक्राइबर पूरे करने डिसमबर तक और ये आपके बिना और आपके सपोर्ट के बिना पॉसिबल नहीं है तो वेट मत करिये सपोर्ट करिये प्यार दीजिए और इस वीडियो को शेयर करते रहिए और दिसमबर तक 10,000 सब्सक्राइबर का टार्गेट पूरा करवा दीजिए थैंक यू पर वाचिंग दिस वीडि अबाइबर के बिना आपके बिना आपके सपोर्ट के बिना आपके।